हेलो, स्वागत है दोस्तों आपका आपके चैनल द परमा एडुग्यान में। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग सही होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी तरह से चल रही होगी। आप सभी को पता है BEd first year, BEd second year की परीक्षाएं होने वाली हैं आगरा यूनिवर्सिटी की और राजा महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी की परीक्षाएँ चल रही हैं। तो उसी क्रम में बीएड सेकेंड ईयर का जो टॉपिक है knowledge एंड curriculum, वहाँ पे मैंने एक थ्योरी की छोटे से कुछ नोट्स तैयार किए हैं आप सभी लोगों के लिए। मैं उसको लेके आया हूँ knowledge एंड curriculum में। सबसे पहले आज मैं एक ज्ञान टॉपिक जो आपका knowledge है, knowledge एंड curriculum में knowledge, इसका मैं थ्योरी पार्ट्स आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूँ। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, बस कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हम लोग थ्योरी में डिस्कशन करेंगे। एमसीक्यूज तो हम लोगों ने कर लिए हैं, एक एफर्ट्स मैंने ये डाला है। अगर आप सभी लोगों को अच्छा लगे तो आप लोग प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएँ, तो इसको मैं कंटिन्यू करूँगा, अन्यथा मैं इसको यहीं पर रोक दूँगा। आप लोग मुझे ज़रूर बताएँ, सुझाव ज़रूर दें इसमें मुझे और क्या करना चाहिए, इसको कंटिन्यू करूँ। जब तक आपके एग्ज़ाम्स होंगे तब तक मैं पूरी कोशिश करूँगा जितना ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल हो सकता है मैं आप सभी लोगों के लिए पहुँचाने की कोशिश करूँगा थ्योरी के प्रोसीजर से। एमसीक्यूज हम लोगों ने कर लिए हैं, तो इसीलिए मैं थ्योरी के पार्ट से ये सारी चीज़ें छोटे-छोटे वीडियोस में या जितने भी पॉसिबल हो जाएंगी वो मैं आपको पहुंचाऊंगा। ये नहीं कहता हूँ मैं सब कुछ करा दूंगा, बट हाँ इतना ज़रूर हम लोग कर लेंगे कि आपके लिए कुछ ना कुछ तो फ़ायदा वहाँ से होगा ही ज़रूर, क्योंकि बात वही है, हम लोगों को चाहिए मटेरियल और आपके पढ़ाई के लिए वो जो सारी चीज़ें जो आपको मिल पाएँ। तो मैंने एक कोशिश की है knowledge एंड curriculum में ज्ञान के टॉपिक को आप सभी लोगों के लिए यहाँ पे लाने की। प्लीज़ उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, आपको चैनल अगर चैनल पे सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिल रही हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक करें और जो भी सुझाव हो कमेंट के माध्यम से मुझे ज़रूर बताएं। आज का टॉपिक कैसा लगा है आपको, क्या मुझे इसको इस तरह से लेके चलना है, तो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो स्टार्ट करते हैं, हमारा आज का टॉपिक है जो आपका है knowledge एंड curriculum. इसको हम, मैंने आप लोगों के लिए ये ऐसे ही तैयार किया है कि आप इसको पूरी तरह से पढ़ें और धीरे-धीरे इसको समझें। आप जजमेंटल मत होइएगा प्लीज़, आप सभी लोग एक स्टूडेंट हैं और टीचर बनने वाले हैं, तो टीचर होके इस चीज़ को समझिए कि यहाँ पे आपको ज्ञान से मतलब है, ना कि चीज़ें आपको किस रूप में मिल रही हैं। आप बस अब अच्छी तरह से अपनी प्रिपरेशन करिए, आपको क्या चीज़ें कैसे मिल रही हैं आप ये देखिए। मैं भी कोशिश कर रहा हूँ, मैं भी मेहनत कर रहा हूँ, तो आप लोग भी उस मेहनत को थोड़ा सा समझिए और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करिए। तो आज हम लोग, हमारा लोगों का टॉपिक है ज्ञान। तो पढ़ते हैं ज्ञान के बारे में। ज्ञान क्या है? ज्ञान का अर्थ ही हम लोग ऐसे ही समझ लेते हैं। ज्ञान किसको कहते हैं? ज्ञान का अर्थ स्पष्ट रूप से उन सूचनाओं का संग्रह है जो किसी वस्तु, परिस्थिति और अनुभव की समझ की, समझ को विकसित करने में सहायक होता है, उसको हम ज्ञान कहते हैं। अगर डायरेक्टली आपसे पूछ लिया जाए, वहाँ पे एमसीक्यू देंगे, मगर हमारी समझ भी तो होनी चाहिए कुछ, हमें उस चीज़ का ज्ञान होना चाहिए, तभी तो हम एमसीक्यू सॉल्व कर पाएंगे। तो आज मैं वही चीज़ आप सभी लोगों के लिए मैं लेके आया हूँ। तो हम लोगों ने स्टार्ट कर लिया है। ज्ञान होता क्या है? तो ज्ञान का अर्थ यही होता है कि उन सूचनाओं का संग्रह जो किसी वस्तु, परिस्थिति और अनुभव को समझ समझ विकसित करने में सहायक होता है, उसको हम बोलते हैं ज्ञान। इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपके एमसीक्यू फॉर्म में आते ही आते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने सर रेक्टेंगल फॉर्म में कर दिया है, ज्ञान समस्त शिक्षा का आधार है। एमसीक्यूज आ जाएगा, समस्त शिक्षा का आधार क्या है। निम्न में से आपके पास चार ऑप्शन होंगे, तो वहाँ पे आपको क्या करना है, ज्ञान। तो ज्ञान का है समस्त शिक्षा का आधार है। ज्ञान एक साध्य एवं साधन दोनों ही रूपों में पाया जाता है। यह प्रश्न आया हुआ है एमसीक्यूज का कि ज्ञान क्या है, साध्य है तो हाँ है, ज्ञान साधन है, हाँ है। तो बी और सी में इस तरह से दोनों करके आ सकते हैं, तो आप इस चीज़ को समझिए। यहाँ पे ज्ञान क्या है, ये शिक्षा का आधार है। ज्ञान एक साध्य एवं साधन दोनों ही रूपों में पाया जाता है। शिक्षा के कई उद्देश्यों में से ज्ञान प्राप्ति एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। तो अगर यह प्रश्न पूछ लिया जाए कि शिक्षा के उद्देश्यों में से महत्वपूर्ण उद्देश्यों में से क्या ज्ञान है, तो बिल्कुल है, ज्ञान है। ज्ञान सूचनाएं हैं, जो सूचनाएं क्या हैं वो ज्ञान है, कहीं ना कहीं से वो हमको प्राप्त हो रही हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, ये भी क्या है, ज्ञान है, कहीं ना कहीं से तो आपको मिल ही रहा है। ज्ञान का अर्थ जागरूकता भी है। ये सारे आपको ये अर्थ पता होना चाहिए, पॉइंट वाइज मैंने इसीलिए लिखे हुए हैं। आप सभी प्लीज़ हैंड राइटिंग पे मत जाइएगा, आप कैसा लिखा है, गंदा लिखा है मुझे भी पता है, बट आप इस चीज़ को समझिए कि जो एफर्ट्स आपको मैं यहाँ पे डालने की कोशिश कर रहा हूँ आप सभी लोगों के लिए, आप बस उसको समझिए। आपके पास जो चीज़ें मैं परोसने की कोशिश कर रहा हूँ आप उसको अच्छे से समझिए, अच्छे से माइंड को रख के आप चीज़ों को देखिए। तो ये तो हमने पढ़ लिया कि ज्ञान है क्या, ज्ञान को किस तरह से हम पाते हैं। ज्ञान एक समस्त शिक्षा का आधार है, या साध्य एवं साधन दोनों ही रूपों में पाया जाता है, और ज्ञान प्राप्ति एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। अच्छा, किसने ज्ञान को बोला क्या है ये चीज़ देख लेते हैं, क्योंकि ये स्टेटमेंट्स बहुत आ रहे हैं, तो देख लेते हैं। सुकरात ने ज्ञान को क्या बोला है। सुकरात ने बोला है कि ज्ञान एक ऐसी शक्ति है जिसकी सहायता से कोई भी कार्य किया जाना संभव है। तो यह किसने बोला है, या एमसीक्यूज में आता है, तो यह बोला है सुकरात ने। क्या, knowledge is power by which things are done. तो ये किसने बोला है, यह बोला है सुकरात ने। Andre Boudreau, according to Andre Boudreau ने, उन्होंने ज्ञान को क्या बोला है, तो उन्होंने बोला है ज्ञान को इस रूप में परिभाषित किया जा सकता है कि वो चीज़ है जो किसी प्रदत्त संदर्भ में पाया, पाया, पाया है, गया है और यही सत्य किसी क्रिया को कराती है यदि कोई बाधा उपस्थित ना हो। तो यह किसने बोला है, आंद्रे बुद्रो ने। Knowledge is defined as the things that are held to be true in a given context and that drive us to action if there were no impediments. तो यह बात आंद्रे बुद्रो ने बोली है। कार्ल सेवी ने यह बात बोली है। एमसीक्यूज आया है, मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है, जिन लोगों ने एमसीक्यूज किए हैं वहाँ पे ये सारे क्वेश्चंस आए। वहाँ पे अब आप सभी लोग कह रहे थे एमसीक्यूज रॉन्ग है। हाँ बिल्कुल, बहुत सारे एमसीक्यूज रॉन्ग भी थे, वो हम लोगों ने इसलिए समझ पाया क्योंकि आपने पढ़ा था। जिन लोगों ने नहीं पढ़ा उनके पास अच्छा मौका है, छोटे-छोटे टॉपिक्स के ज़रिए हम उन सारी चीज़ों को यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। ये जैसा भी लिखा है वो मायने नहीं रखता है, मैं बोल रहा हूँ आप अपने नोट्स बनाते रहिए खुद से, वीडियो को पॉज करिए, जो मैं बोलता हूँ उसको दोबारा से सुनिए अगर नहीं समझ आ रहा है। मैं कोशिश करता हूँ कि अच्छी तरह से आपको मैं समझा पाऊँ। तो कार्ल सेवी के अनुसार क्या है ज्ञान? कुछ करने या क्रिया करने की क्षमता ही ज्ञान है। Knowledge is a capacity to act, ये कार्ल सेवी ने बोला है। फिर आ जाते हैं कौन? नोनाटी व तेकेउची के अनुसार। नोनाटी व तेकेउची के अनुसार ज्ञान क्या है? ज्ञान वो सत्य विश्वास है जिससे किसी प्रभावी क्रिया के लिए क्षमता में वृद्धि होती है, उसको ज्ञान बोलते हैं। ये किसने बोला है? नोनाटी व तेकेउची के अनुसार। Knowledge is justified true belief that increase an entity capacity for effective action. ऐसे ही एक और साहब हैं जिनका नाम है लॉक, आप सभी को इस चीज़ से परिचित हैं इनके नाम से। लॉक के अनुसार क्या है ज्ञान? ज्ञान लोगों की बुद्धि और योग्यता में विद्यमान ज्ञात और उपस्थित होने का योग है। क्या है? Knowledge is the sum of what is known and resides in the intelligence and competence of people. तो ये लॉक ने बोला। तो हमारे पास लॉक ने क्या बोला ज्ञान के विषय में, नोनाटी ने क्या बोला, कार्ल सेवी ने क्या बोला, आंद्रे बुद्रो ने क्या बोला और सबसे पहले सुकरात जी ने क्या बोला। तो ये पांच आपके पास टॉपिक हो गए हैं, पांच पॉइंट्स हो गए हैं ज्ञान को लेके इन लोगों ने क्या बोला है। और इससे पहले ज्ञान क्या है, ये साध्य और साधन के रूप में है और यह एक सूचनाओं का काम करता है, इसका अर्थ जागरूकता भी है, ज्ञान समस्त शिक्षा का आधार भी है। ये सारे पॉइंट्स आते हैं, आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। ज्ञान को सभी प्रकार के शिक्षा का प्रमुख आधार माना जाता है। एमसीक्यूज आ जाएगा कि किसको सभी प्रकार के शिक्षा का प्रमुख आधार माना जाता है। वहाँ पे आपके पास चार पॉइंट्स होंगे, उसमें से एक ज्ञान भी होगा। तो किसको माना जाता है सभी प्रकार की शिक्षा का आधार? ज्ञान को माना जाता है। शिक्षा का प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? तो ज्ञान देना ही होता है, ना कि व्यवसाय देना। जब हमारे पास ज्ञान होगा तो व्यवसाय तो हम पा ही लेंगे, अपने जीवन पर जीवन तो हम लोग व्यतीत कर ही लेंगे जब हमारे पास ज्ञान होगा। तो शिक्षा का प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? ज्ञान देना ही होता है, और ज्ञान संज्ञानात्मक स्तर पर दिया जाता है। संज्ञानात्मक स्तर हम कैसे उसको कह सकते हैं? जो हमारे कॉग्निटिव, जिस चीज़ को हम कहते हैं कॉग्निटिव चीज़ों को समझना, उसको हम क्या बोलते हैं? संज्ञानात्मक स्तर। ठीक है, संज्ञानात्मक को हम इस तरह से समझ सकते हैं, वो परसेप्शन भी होता है, तार्किक होता है, और ये सारी चीज़ें हमारे इसमें संज्ञानात्मक में आ जाती हैं। तो ये हो जाता है आपका संज्ञानात्मक स्तर पे। और उससे पहले मैं आपको यहाँ पे एक पॉइंट और क्लियर कर देता हूँ, ये आपके बहुत ही काम की चीज़ होगी क्योंकि ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। फॉर्मल शिक्षा जिसको कि औपचारिक शिक्षा बोलते हैं, फॉर्मल एजुकेशन जिसको कि औपचारिक शिक्षा बोलते हैं, इनफॉर्मल एजुकेशन जिसको कि अनौपचारिक शिक्षा बोलते हैं, नॉन फॉर्मल एजुकेशन जिसको कि निरौपचारिक शिक्षा बोलते हैं। तो ये क्या है, इस टॉपिक को हम लोग इस समय ही कंप्लीट कर लेते हैं, जिससे आगे जब ये सारी चीज़ें आएंगी कि औपचारिक शिक्षा में ऐसा क्या होता है, तो उससे पहले आपके दिमाग में ये सारी चीज़ें क्लियर हो जानी चाहिए कि औपचारिक शिक्षा होता क्या है? तो औपचारिक औपचारिक शिक्षा होता क्या है? सबसे पहले पढ़ लेते हैं फॉर्मल एजुकेशन। निश्चित पाठ्यक्रम के माध्यम से जो शिक्षा हमको प्राप्त होती है उसको हम औपचारिक शिक्षा कह सकते हैं, जिसको कि हम कहते थे एक सिस्टमेटिक वे में। सिस्टमेटिक वे में उसके मैंने यहाँ पे आपके लिए एग्जाम्पल लिखे हुए हैं। तो औपचारिक शिक्षा कहाँ हमको मिलती है? स्कूल में मिलती है। कक्षा जो होती है हमारी वहाँ मिलती है, जो क्रमबद्ध तरीके से चलती है, तो वहाँ से विश्वविद्यालय होता है, लाइब्रेरी होता है, आर्ट गैलरी होता है। तो ये सारे पॉइंट्स आप भी लिखते जाइए। अगर आप सब लोग मुझे बोलेंगे तो जो मैंने नोट्स ऐसे तैयार किए, ये मैं आपको ऐसे ही सेम टू सेम मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपलोड कर दूंगा, आप वहाँ से इसको देख भी सकते हैं। ज्ञान, देखिए यहीं पे एक बात मैं और भी बोल, बोल दूं कि लोगों के पास पी डी एफ्स पड़ी होती हैं, उनके नोट्स होते हैं, वो शेयर करने से बचते हैं। बिल्कुल नहीं बचना चाहिए हम, हम लोगों को। तो ज्ञान ही एक ऐसी चीज़ है, जितना आप देंगे उतना ही बढ़ेगा, कुछ कम तो हो नहीं रहा है, किसी का भला ही होगा। और शिक्षक का काम क्या होता है? एक तरह से सोशल वर्क ही तो है, हमको हर किसी की भलाई ही तो करनी है। तो अगर आपके पास कोई चीज़ पड़ी हुई है या रखी हुई है, आपके पास कोई किताब है किसी, उससे अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं, किसी दूसरे का भला हो तो आप उसको बिल्कुल दीजिए। लोग छिपाने लग जाते हैं, तो ऐसा हम लोगों को नहीं करना चाहिए। ये भी आप चीज़ें समझिए। फॉर्मल एजुकेशन क्या होती है? जो हमें एक निश्चित पाठ्यक्रम के माध्यम से स्कूल में शिक्षा दी जाती है, कक्षा में शिक्षा दी जाती है, विश्वविद्यालय में शिक्षा दी जाती है, लाइब्रेरी या आर्ट गैलरी में। इसी तरह से जो हमारी अनौपचारिक शिक्षा होती है, जिसको कि हम इनफॉर्मल एजुकेशन बोलते हैं, जो कि हम मुक्त शिक्षा बोल सकते हैं। इसको क्या है, ज्ञान में, ज्ञान के स्वरूप में कोई व्यवस्थित चीज़ नहीं होती है। जैसे कि यह अनुभवों पर आधारित होती है। जो हमारे परिवार में हमको ज्ञान मिलता है, आप चबूतरे पर बैठे बात कर रहे हैं दोस्तों के साथ, वो क्या है, अनौपचारिक शिक्षा है। अपने दोस्तों के साथ बातें कर रहे हैं, अनौपचारिक शिक्षा है। भीड़ में बात कर रहे हैं, अनौपचारिक शिक्षा है। ट्रेन में आप लोग बात करने लग जाते हैं इस विषय पे, या बस में बैठे हुए इस विषय पे बात करने लग जाते हैं, किसी भी विषय पे बात करने लग जाते हैं, तो वो सब क्या है, वो है एक अनौपचारिक शिक्षा। औपचारिक शिक्षा स्कूल में जब आप लोग बात करते हैं, स्कूल में जो हम लोगों को सिलेबस पढ़ाया जाता है, करिकुलम पढ़ाया जाता है, वो सारी हमारी औपचारिक शिक्षा होती है। अनौपचारिक शिक्षा जो हम लोग इस तरह से उसको पढ़ते हैं। तो इनफॉर्मल शिक्षा हम लोगों ने पढ़ ली, इसको क्या बोलते हैं, जो हम व्यवस्थित नहीं होती उसको हम इनफॉर्मल बोलते हैं या अनौपचारिक शिक्षा कहते हैं। और नॉन फॉर्मल क्या होता है, जिसको हम निरौपचारिक शिक्षा बोलते हैं, ये एक्चुअली दोनों का सम्मिश्रण कह सकते हैं। ज्ञान का स्वरूप निश्चित मात्रा में संतुलित एवं आवश्यकता अनुसार होता है। ये मिक्सचर इसलिए कह सकते हैं, इसमें औपचारिक शिक्षा भी आ जाती है और अनौपचारिक शिक्षा भी आ जाती है। बस आपको जब ऑप्शंस वहाँ पे दिए जाएं, आप दो शिक्षाएं पढ़ लीजिए आप अपने ऑप्शन, क्योंकि अभी हम लोगों को क्या करना है, अभी हमको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो उसके लिए हमें जो मेन पॉइंट्स है हमको उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। आपने क्रमबद्ध तरीके से शिक्षा जो हमारी हो रही है वो औपचारिक शिक्षा, उसको याद कर लीजिए, उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, आप उसको बहुत अच्छी तरह से याद रखिए। अनौपचारिक शिक्षा याद रखिए। ज्ञान के स्तर कित-, कितने स्तर पर दिए, तीन स्तर पर दिए जाते हैं, formal education, informal education, non formal education.
अगर वहाँ पे ऑप्शन आ जाए स्कूल, मित्रों के साथ संवाद, कॉलेज और आपका लाइब्रेरी, इसमें से आपको ऑड वन आउट करके फाउंड आउट करने को होता है। इसमें से भिन्न पार्टी, तो भिन्न इसमें क्या होता है, मित्रों के साथ संवाद, और या उसमें से यही पूछ ले कि इसमें से अनौपचारिक शिक्षा कौन है, तो मित्र मंडली के साथ संवाद जो है वो आपका अनौपचारिक शिक्षा है। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आप सभी लोगों को चीज़ें समझ में आई होंगी। नेक्स्ट टॉपिक अब देख लेते हैं, यहाँ पे क्या दिया, ज्ञान की विशेषताएं क्या हैं, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ knowledge क्या है। तो ये पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा आते हैं, इसको देख लीजिए। ज्ञान शक्ति है, आपका जो 2021 का प्रीवियस ईयर का पेपर है, आप वहाँ पे देखेंगे ये पॉइंट वहाँ पे दिया गया है, ज्ञान क्या है, ये एमसीक्यूज आया हुआ है। तो ज्ञान क्या है, ज्ञान एक शक्ति है, इस पॉइंट्स को याद रखिएगा। ज्ञान समाप्त नहीं हो सकता, तो एमसीक्यूज आ जाएगा क्या समाप्त नहीं हो सकता, तो ज्ञान समाप्त नहीं हो सकता है। ऑप्शन इसके आगे, सत्यता का नाम ज्ञान है। ज्ञान क्या है, सत्यता का नाम ही ज्ञान है। ज्ञान की कोई सीमा नहीं होती है, अतः ज्ञान जगत अनंत है। इसमें ज्ञात एवं अज्ञात सभी ज्ञान समाहित हैं। तो ज्ञान क्या है, इसकी कोई सीमा नहीं होती, इसमें ज्ञात और अज्ञात सभी ज्ञान जो हैं वो समाहित हैं। ज्ञान को प्राप्त करने के लिए अनुभव अनिवार्य है। भाई जब हमारे पास अनुभव होगा तभी तो हम उस ज्ञान को प्राप्त करेंगे। अगर हम बात करते हैं दोस्तों के साथ भी या स्कूल जाते हैं, वहाँ से हम क्या इकट्ठा कर पाते हैं, अनुभव ही तो हमारे पास होता है, उसी के बेसिस पे हम चीज़ों को एनालाइज कर पाते हैं। तो वो क्या है, वो एक knowledge ही है, ज्ञान ही है। तो ज्ञान का स्रोत क्या है, सूचना है। ये प्रश्न भी आया हुआ है। सबसे पहला वाला पॉइंट क्या था, वो आया था, और ये ज्ञान का स्रोत सूचना ये आया हुआ है। ज्ञान तीन तथ्यों पर आधारित है, ये तथ्य तीनों याद कर लीजिए, हो सकता है वहाँ पे ऐसे करके पूछ ले, इस समय बहुत ही ये सारी चीज़ें पूछी जा रही हैं। तो ज्ञान तीन तथ्यों पर आधारित है, वो कौन कौन से तथ्य हैं, एक तो है सत्यता, दूसरा है सबूत, और उसके बाद विचार। हो सकता है वहाँ पे आपसे पूछ लें कि ज्ञान निम्न में से किन तथ्यों पर आधारित है, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको सत्यता दे दें वो, और आपसे पूछ लें इनमें से क्या कोई है जो ज्ञान के तथ्यों पर आधारित है, तो ये तीनों हैं, सत्यता है, सबूत है और विचार है। आगे का पॉइंट है ज्ञान निरंतर बढ़ता रहता है। तो ज्ञान क्या है, निरंतर बढ़ता रहता है। ज्ञान सतत रूप से विकसित होता है, सतत मतलब कॉन्टिन्यूअस वो विकसित होता रहता है, सतत रूप से वो निरंतर बढ़ता ही रहता है। अब जो बहुत ही इंपॉर्टेंट आगे का पॉइंट आ गया आपका, ज्ञान की प्रकृति। ये क्वेश्चन आया हुआ है, ज्ञान की प्रकृति कैसी होनी चाहिए। तो ज्ञान जो है एक साध्य के रूप में भी होता है, ज्ञान एक साधन के भी रूप में होता है, ज्ञान एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया के रूप में भी होता है। तो ये तीनों पॉइंट्स आप याद रखिए कि ज्ञान किन किन रूप में होता है। तो ज्ञान क्या होता है, ज्ञान एक साधन के रूप में भी होता है, ज्ञान एक साध्य के रूप में भी होता है, और ज्ञान एक संज्ञानात्मक क्रिया के रूप में भी होता है। अच्छा, साध्य के रूप में ये कैसे होता है, इस चीज़ को हम थोड़ा सा आगे बता देता हूँ मैं ऐसे ही यहाँ पे। तो साध्य के रूप में हम लोग इस तरह से कह सकते हैं कि जैसे जिस चीज़ को हमको प्राप्त करना हो, जैसे कोई अर्थ है, परिभाषा है, इस चीज़ को हम कह सकते हैं जैसे कि ज्ञान स्वतंत्र रूप में वस्तु जब हम इसका अर्जन न किया सके तब इसको हम अपने लिए, समाज के लिए प्रयोग में नहीं ला सकते हैं। तो क्या होता है, ज्ञान एक साध्य के रूप में वह ज्ञान होता है जिसे हमें प्राप्त करना होता है। ऐसे कह सकते हैं जो हम प्राप्त करते हैं, जैसे स्कूल जाते हैं तो हम वहाँ से क्या करते हैं, ज्ञान अर्जित करते हैं, वो प्राप्त करते हैं। तो जिस चीज़ को हम प्राप्त करना चाहते हैं वह एक साध्य के रूप में होता है। और साधन जिसके द्वारा हम प्राप्त करें, जैसे अगर मैं आपसे बोलूँ कि आप प्राप्त जो कर रहे हैं वो आप साध्य के रूप में मोबाइल से आप प्राप्त कर रहे हैं, मगर साधन क्या है, साधन आपका मोबाइल ही है। ज्ञान एक साधन के रूप में कैसे प्राप्त, सीखने का सिद्धांत जैसे होता है, एप्लीकेशन है, उसमें आप एप्लीकेशन लगाते हैं कि आप एप्लीकेशन के तहत आप प्रैक्टिकल में ऐसे सोच सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे ही सुन रहे होंगे, बहुत से लोग ईयरफोन लगाए होंगे उससे सुन रहे होंगे। तो वो ये क्या है, एक साधन ही है। मोबाइल क्या है यहाँ पे, एक साधन है, तो वहाँ से भी आपको ज्ञान ही मिल रहा है। साध्य क्या है, साध्य आप हैं जो उसको अर्जित कर रहे हैं, इस चीज़ को हमको प्राप्त करना है। तो एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया, ये अभी मैं आपको बता चुका हूँ, संज्ञानात्मक प्रक्रिया में हम इसको कैसे लेके जाएं, जो हमारा परसेप्शन होता है इन सारी चीज़ों को आपने वहाँ से क्या सीखा और उसको हम तार्किक रूप में कैसे समझने की कोशिश करते हैं। तो बस आप यहाँ से सिर्फ इतना ही समझिए, ये मैंने थोड़ा सा एलेबोरेट कर दिया था इसको, बट आप ऐसे समझिए ज्ञान की प्रकृति क्या होती है। ज्ञान की प्रकृति एक साध्य के रूप में होती है, एक साधन के रूप में होती है और संज्ञानात्मक प्रक्रिया के रूप में होती है। नेक्स्ट पॉइंट है ज्ञान के स्रोत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, सोर्सेज ऑफ knowledge. एक तो इसका प्राइमरी सोर्स होता है, दूसरा इसका सेकेंडरी सोर्स होता है, उसके आगे भी सोर्स होते हैं, मगर प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्स आपको याद करने की ज़रूरत है। प्राइमरी सोर्स हमारा क्या होता है ज्ञान का, वो होते हैं हमारे इंद्रियां, जिनको कि हम बोलते हैं सेंसेस, ये हमारे प्राइमरी सोर्स होते हैं। तो ये एमसीक्यूज आए हुए हैं इनसे रिलेटेड, इसलिए मैंने यहाँ पे सारे कुछ लिखे हुए हैं। तो हमारे प्राइमरी सोर्स क्या है, यहाँ पे देखिए आगे लिखा हुआ है जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन एवं अद्वैत वेदांत में इंद्रियों को प्राथमिक साधन के रूप में माना जाता है। अब वहाँ पे आपके पास एमसीक्यूज अगर आ जाता है कि इसमें से कोई भी उन्होंने दे दिया जैन दर्शन में किसको प्राथमिक स्थान के रूप में माना जाता है, तो इंद्रियों को। तो इंद्रियों को किन किन दर्शन में प्राथमिक रूप में माना जाता है, आप प्राथमिक साधन के रूप में माना जाता है, तो ये सभी आप याद रख लीजिए कौन कौन से हैं उनमें, जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन एवं अद्वैत वेदांत। इन सभी में क्या है, इंद्रियों को प्राथमिक साधन के रूप में जाना जाता है। तो आप याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे ये भी चीज़ को मैंने आ, गोला किया हुआ है, अद्वैत वेदांत ने इंद्रियों को बाह्य साधन माना है। तो ये एमसीक्यू हो सकता है आ जाए कि किसने इंद्रियों को बाह्य साधन माना है, तो अद्वैत वेदांत ने इसको बाह्य साधन माना है। प्राइमरी सोर्स क्या है, जो हमारी प्राइमरी सोर्स है इंद्रियां हैं। तो याद रखिएगा इंद्रियां, इंद्रियां हमारी प्राइमरी सोर्स है। ये हो सकता है यही पूछ ले कि इस तरह से एमसीक्यू कहाँ पे किसमें बौद्ध दर्शन ने किसको प्राथमिक साधन माना है, तो इंद्रियों को माना है।
ये चीज़ क्लियर हो रही होगी आई थिंक. आगे बढ़ते हैं। द्वितीय सोर्स, जिसको कि हम सेकेंडरी सोर्स बोलते हैं। सेकेंडरी सोर्स दो प्रकार के होते हैं, एक सत्तात्मक जिसको कि हम प्रमाणिक सोर्स बोलते हैं, एक अप्रमाणिक। पहला तो हमारा प्राइमरी सोर्स हो गया, और प्राइमरी सोर्स हमारा क्या है? प्राइमरी सोर्स आपने देखा वो हमारी इंद्रियां हैं। और द्वितीय सोर्स क्या है? एक प्रमाणिक स्रोत और एक अप्रमाणिक सोर्स। तो इन दोनों को हम लोग पढ़ लेते हैं ध्यान से, और यहाँ पे समझने वाली बात है। पहली चीज़ पढ़ते हैं प्रमाणिक स्रोत क्या होते हैं। प्रमाणिक स्रोत होते हैं वेद, साहित्य, उपनिषद, धार्मिक ग्रंथ एवं पुस्तकों को शामिल किया जाता है। ये सभी क्या हैं? ये प्रमाणिक स्रोत हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि वेद, साहित्य, उपनिषद, धार्मिक ग्रंथ ये कौन सा सोर्स है, प्राइमरी है या सेकेंडरी, तो पहली चीज़ तो ये प्राइमरी है, और प्राइमरी में भी, सॉरी सेकेंडरी में भी ये अथॉरिटिव है, मतलब ये सत्तात्मक है, ये प्रमाणिक है। अगर यहाँ पे ऑप्शन आ जाए कि निम्न में से प्रमाणिक स्रोत कौन से हैं, तो इन इन चारों को आप याद रखिए, वो कौन कौन से हैं? वेद है, साहित्य है, उपनिषद है, धार्मिक ग्रंथ एवं पुस्तकें कैसी हैं, ये प्रमाणिक स्रोत हैं। इनसे प्राप्त ज्ञान प्रमाणित माना जाता है। ऐसे ही आपके पास एमसीक्यू किन से प्राप्त ज्ञान प्रमाणिक माना जाता है, तो इन सारे से माना जाता है। इस प्रकार के ज्ञान वैध एवं विश्वसनीय होते हैं। तो आप याद रखिए किस प्रकार के ज्ञान वैध एवं विश्वसनीय होते हैं, तो इन सभी ग्रंथों से प्राप्त जो ज्ञान होते हैं वे विश्वसनीय और वैध होते हैं। और एक आ जाता है इसमें ही सेकेंडरी सोर्स में आपका अप्रमाणिक, अनऑथेंटिसिटेड अनुभव जन्म ज्ञान, मतलब ये जो हमारा अप्रमाणिक होता है ये होता है एक्सपीरियंस्ड बेस्ड नॉलेज। इस प्रकार का ज्ञान वस्तुनिष्ठता पर होता है, मतलब सब्जेक्टिव होता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अब आप यहाँ से चीज़ें क्लियर कर पा रहे होंगे कि एक तो हमारा प्राइमरी सोर्स है, प्राइमरी सोर्स किस पे डिपेंड करता है, इंद्रियों पे करता है। फिर आ जाता है सेकेंडरी सोर्स, सेकेंडरी सोर्स दो चीज़ों पर डिपेंड करता है, एक तो प्रमाणिक और दूसरा अप्रमाणिक। प्रमाणिक क्या है, जो हमारे धर्म ग्रंथ हैं, किताबें हैं, वेद हैं, वो सारे क्या हैं, प्रमाणिक है। और अप्रमाणिक क्या है, जो हम अपने अनुभव बेस पे चीज़ें ऐसे ही बता देते हैं, एक्सपीरियंस बेस पे। वो ज्ञान तो है मगर वो अप्रमाणिक ज्ञान है, उसको कोई, कोई प्रमाण नहीं मिला है। और दूसरा इंटरनेट से प्राप्त सामग्री, ये भी क्या है, अप्रमाणिक है। ये एमसीक्यू 2021 का है, आप जिन लोगों ने प्रीवियस ईयर किया होगा वहाँ से इसको आप समझ पाएंगे। मैं यहाँ पे प्रीवियस ईयर मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई, आप देखिए 2021 वाला, वहाँ पे लिखा हुआ है कि इंटरनेट से प्राप्त सामग्री कैसी है, तो वो अप्रमाणिक ज्ञान है। अब आप यहाँ पे इसको फिर से मैं आपको ऐसे ही बता दे रहा हूँ। प्राइमरी सोर्स क्या है, प्राइमरी सोर्स हमारी इंद्रियाँ हैं। सेकेंडरी सोर्स दो तरह से, एक प्रमाणिक है और एक अप्रमाणिक है। क्लियर है।
इंटरनेट से प्राप्त ज्ञान यह कैसा है? अप्रमाणिक है, मगर इनमें से भी प्रमाणिक, अप्रमाणिक में भी ये सेकेंडरी सोर्स है, ठीक है। फिर परंपराओं एवं दत्त कथाओं से प्राप्त ज्ञान ये भी एक सोर्स है। तर्क चिंतन एवं बुद्धि से भी प्राप्त ज्ञान ये भी एक सोर्स है। अंतःप्रज्ञा अथवा अंतर्दृष्टि से प्राप्त ये भी एक सोर्स। ये सारी चीज़ें आप याद रखिएगा ज़रूर। सामाजिक अंतर्क्रिया और अंतर्राष्ट्रीय अंतर्क्रिया ये हमारे कैसे हैं? ज्ञान के सभी क्या हैं? स्रोत हैं। तो क्या है? प्राथमिक स्रोत और द्वितीय स्रोत आप याद रखिए। प्राथमिक स्रोत हमारे सेंसेस हैं, हमारी इंद्रियाँ हैं। और किसने बोला है प्राथमिक साधन के रूप में इंद्रियों को? तो जैन दर्शन ने बोला है, बौद्ध दर्शन ने बोला है, सांख्य दर्शन ने बोला है, योग दर्शन और न्याय दर्शन ने इस बात को बोला है। उसके बाद सत्तात्मक और अप्रमाणिक, सत्तात्मक को हम प्रमाणिक भी बोलते हैं, प्रमाणिक हमारे वेद साहित्य हो जाते हैं, अप्रमाणिक हमारे व्यक्तित्व, सॉरी आपका जो एक्सपीरियंस बेस्ड नॉलेज होती है और इंटरनेट से प्राप्त जो ज्ञान होता है वो अप्रमाणिक होता है। उसके बाद ये तीन चार पाँच जो मैंने लिखे हुए हैं इसको आप देख सकते हैं। फिर आ जाता है ज्ञान का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ नॉलेज। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग इसको ज़रूर समझें। ज्ञान का वर्गीकरण प्लेटो ने कैसे दिया है? तो प्लेटो ने ज्ञान का वर्गीकरण दिया है तीन माध्यम, तीन वर्गों में इसको उन्होंने विभाजित किया है। तो एक है इंद्रिय जनित, जिसको कि हम सेंसरी नॉलेज बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पे सेंसरी नॉलेज आपका क्लियर हो गया, इसलिए मैंने वहाँ पे नहीं बताया क्योंकि ये आगे था। तो इंद्रियों में हमारी कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं? पांच इंद्रियाँ होती है, याद रखिएगा। ये एमसीक्यूज आया हुआ है और आपके जो एमसीक्यूज कराए हुए हैं संजय पब्लिकेशन है या अतुल पब्लिकेशन है, मुझे इतना याद नहीं आ रहा है, बट मैंने ये कराया हुआ है। तो इंद्रियों में से एक वहाँ पे उन्होंने भिन्न दे दिया था इन पांचों के अलावा। तो आप ये पांच इंद्रियाँ याद कर लीजिए कौन-कौन सी हैं। आँख है, कान है, नाक है, त्वचा है और जीभ है। ये हमारी पांचों इंद्रियाँ हैं। और प्लेटो के अनुसार इन्होंने कितने प्रकार से इसका वर्गीकरण किया है? तो तीन प्रकार से किया। वो तीनों आप यहाँ से समझ लीजिए कौन-कौन से हैं। एक है इंद्रिय जनित, दूसरा है अनुभवजन्य और तीसरा है चिंतनजन्य। तो इसको आप याद, याद कर लीजिए। एक है इंद्रिय जनित, दूसरा है अनुभवजन्य और तीसरा है चिंतनजन्य। इंद्रिय जनित को हम सेंसरी नॉलेज बोलते हैं, अनुभवजन्य को हम एक्सपीरियंस्ड बेस्ड नॉलेज बोलते हैं, चिंतनजन्य को हम बेस्ड ऑन प्रॉपर थिंकिंग बोलते हैं। तो ये प्लेटो ने बोला है। प्लेटो ने ज्ञान का वर्गीकरण किन, कितने प्रकार से किया है? तो तीन प्रकार से किया। ये एमसीक्यूज ऐसे ही आते हैं कि प्लेटो ने ज्ञान का वर्गीकरण कितने प्रकार से किया है। तो प्लेटो ने कितने प्रकार से किया है? तीन प्रकार से किया है। वहाँ पे उन्होंने ऑप्शन दे दिया, चार ऑप्शन दे दिए, उसमें से तीन ये हैं, निम्न में से किसके हैं, और यहाँ पे एक ऑप्शन प्लेटो है। तो प्लेटो के अनुसार इनमें से कौन सा है? तो वो तीनों हैं, आप ये तीनों याद कर लीजिए कौन कौन से हैं, इंद्रिय जनित, अनुभव जनित और चिंतन जनित। तो ये प्लेटो के अनुसार हो गया। इसके आगे हम लोग बढ़ जाते हैं फिर शंकराचार्य के अनुसार। ये सब आए हुए एमसीक्यूज दिए, मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है, जिन लोगों ने किया है वो लोग इस बात से इत्तेफाक रख रहे होंगे। तो देख लेते हैं अभी। शंकराचार्य के अनुसार दो तरह से ज्ञान का वर्गीकरण किया गया है, एक अपरा ज्ञान और एक पराज्ञान। अपरा ज्ञान जो कि अपने अनुभवों के माध्यम से होता है, और पराज्ञान इस प्रकार का ज्ञान जो हमें गुरु, वेद, साहित्य और उपनिषद एवं धार्मिक ग्रंथों से प्राप्त होता है। तो आप इस चीज़ को भी याद कर लीजिए, पराज्ञान और अपराज्ञान क्या होता है। पराज्ञान जो हम खुद से प्राप्त करते हैं और अपराज्ञान, सॉरी, अपरा ज्ञान जो हम खुद से प्राप्त करते हैं, अपने अनुभवों से प्राप्त करते हैं, और पराज्ञान जो हमारे गुरु, वेद, साहित्य, उपनिषद, धार्मिक ग्रंथों से होता है, वहाँ से हमारा पराज्ञान होता है। तो प्लेटो ने किस तरह से वर्गीकरण किया है? तीन तरह से किया है। शंकराचार्य ने किस तरह से किया है? दो तरह से किया है। आगे देखते हैं। फिर जैन दर्शन के अनुसार कितने तरह से है? तो जैन दर्शन के अनुसार भी तीन तरह से है। एक है मति ज्ञान, एक है श्रुति ज्ञान और तीसरा है अवधि ज्ञान। तो ये इस चीज़ को आप याद रखिए। मति ज्ञान का मतलब मन और इंद्रियों द्वारा, श्रुति ज्ञान का मतलब है वचन और प्रवचन द्वारा। श्रुति से आप समझ ही पा रहे होंगे, सुनने वाली चीज़ यहाँ पे विकसित सी हो रही है। और अवधि ज्ञान या अंतर्दृष्टि पर आधारित होता है, एक अवधि तक ही रहता है। तो जैन दर्शन के अनुसार ज्ञान का वर्गीकरण तीन तरह से किया गया, प्लेटो के अनुसार तीन तरह से किया गया, शंकराचार्य के अनुसार दो तरह से किया गया। ये आप सभी आप इस चीज़ को मेमोराइज करते रहिए बार बार, इसीलिए मैंने ज़्यादा बड़ी इसको वीडियो नहीं बनाई है और ज़्यादा टॉपिक्स भी नहीं लिए, सिर्फ एक छोटा सा टॉपिक मैंने ज्ञान ही लिया है और ज्ञान से रिलेटेड जो भी टॉपिक था वो मैं यहाँ पे पूरा लेके आया हूँ। कांट, कांट के अनुसार क्या है? कांट, कांट के अनुसार है प्राग अनुभाविक है और आनुभाविक है। एक जिसको कि हम प्रायरी नॉलेज बोलते हैं, एक पोस्ट प्रायरी नॉलेज बोलते हैं। तो यहाँ पे सभी तरह से मैंने आपको ज्ञान का एक टॉपिक पूरा क्लियर कराया हुआ है। तो अब इसको आप एक बार मैं फिर से आपको ऐसे ही रिवाइज करवा देता हूँ, आपको ये वीडियो बंद नहीं करना है, आपको समझना है। आप देखिए बिल्कुल इस उसमें मत पढ़िए कि आपको क्या मिल रहा है, आपको जो भी सारी चीज़ मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ बहुत ही ऑथेंटिक है। आप इसको समझिए, कोशिश करिए, मेहनत से मैं यहाँ पे लेकर आ रहा हूँ, आप भी इसको ध्यान से पढ़िए। तो ज्ञान का वर्गीकरण अपने चार लोगों के पढ़े, प्लेटो के अनुसार तीन तरह से, शंकराचार्य के अनुसार दो तरह से, जैन दर्शन के अनुसार तीन तरह से और कांट के अनुसार दो तरह से। अब एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, प्लेटो के अनुसार तीन तरह से कौन-कौन से हैं? इंद्रिय जनित, अनुभव जनित और चिंतन जनित। शंकराचार्य के अनुसार अपरा ज्ञान और पराज्ञान। अपरा ज्ञान जो खुद से, पराज्ञान जो गुरु और वेद से मिल जाते हैं। जैन दर्शन में तीन तरह से हैं, मति ज्ञान, श्रुति ज्ञान और अवधि ज्ञान। फिर आ जाता है कांट के अनुसार जो कि प्रायरी नॉलेज और पोस्ट प्रायरी नॉलेज। तो कांट के अनुसार भी दो तरह से ज्ञान का वर्गीकरण इतने तरह से यहाँ पे इन इन लोगों ने किया है। अगर मैं आपसे यहाँ पे फिर से एक बार याद कराने की कोशिश करूँ, विश्वविद्यालय किस में आता है? तो विश्वविद्यालय औपचारिक शिक्षा में आ जाता है। मित्र मंडली के साथ बातचीत करना किसमें आ जाएगा? अनौपचारिक में आएगा। तो आप एक बार इसको फिर से पढ़िएगा। और मैंने यहाँ तक आपको ये एक टॉपिक कंप्लीट कराया। आप सभी से रिक्वेस्ट है मेरी कि अगर ये आपको सही लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएँ, तो मैं इसको आगे कंटिन्यू करूँगा। और जब तक हो सकेगा आपके एग्ज़ाम नहीं होते हैं तब तक मैं ऐसे ही सारे टॉपिक्स में पूरे कंप्लीट कराने की कोशिश करूँगा। तो क्योंकि मुझे ऐसे पता नहीं चलेगा, आप बिल्कुल कमेंट करें और मुझे बताएं कि ये कैसा था। आपको अगर सही लगा तो मैं इस सीरीज़ को आगे बढ़ा के लेके चलता हूँ। प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। जो भी सुझाव हो कमेंट के माध्यम से मुझे ज़रूर बताएं और अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सभी से रिक्वेस्ट है इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.